DSSSB PRT में पूछे गए टीचिंग मेथोडोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, Haidari Study Point को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल आपके सामने है कि कक्षा तीन की छात्रा रिया शब्दावली के साथ फ्लैश कार्ड खेल रही है, कहानियाँ सुना रही है और कहानियाँ पढ़ रही है, तो वह किस प्रकार की बुद्धिमत्ता यानी कि इंटेलिजेंस को शो कर रही है? भाषाई बुद्धिमत्ता, सामान्य बुद्धिमत्ता, अंतर्वैयक्तिक बुद्धिमत्ता या फिर तार्किक बुद्धिमत्ता। तो दोस्तों यहाँ पे बच्ची जो है वो क्या कर रही है, शब्दावली के साथ फ्लैश कार्ड खेल रही है, कहानी सुना रही है और कहानी पढ़ रही है। तो इसमें वो क्या इस्तेमाल कर रही है, भाषा का इस्तेमाल कर रही है। और ये सभी काम करते हुए जो अपनी बुद्धि का प्रदर्शन कर रही है वो किस प्रकार की बुद्धि है, भाषाई बुद्धि है। तो यहाँ पे हमारा जो लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस होगा यानी भाषाई बुद्धिमत्ता, ये सही जवाब होगा। अगला सवाल यह है कि किसके शिक्षण में सामाजिक संवाद में ज़्यादा रुचि थी। अगर मैं बात करूँ सामाजिक अंतःक्रिया की, तो सामाजिक अंतःक्रिया पे, सोशल इंटरेक्शन पे सबसे ज़्यादा जोर किसने दिया, तो वाइगोत्स्की ने। वाइगोत्स्की ने तीन चीज़ों पे बहुत ही ज़्यादा जोर दिया, समाज, संस्कृति और भाषा। वाइगोत्स्की के मुताबिक बच्चे समाज से अंतःक्रिया करके ही सभी प्रकार का विकास करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सामाजिक संवाद में ज़्यादा रुचि किसके शिक्षण में थी, तो वाइगोत्स्की के शिक्षण में थी। इनके सिद्धांत का नाम ही है सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत। अगला सवाल है कि बुद्धिमानी के बहुआयामी सिद्धांत को किसने प्रस्तावित किया। ठीक है, बुद्धि के बहुआयामी या बहुकारक सिद्धांत को किसने दिया, तो एडवर्ड ली थॉर्नडाइक ने दिया था। एडवर्ड ली थॉर्नडाइक ने ट्रायल एंड एरर थ्योरी, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत भी दिया था, जो कि आपसे आगे पूछा जाएगा। ठीक है, तो बहुआयामी बुद्धि का सिद्धांत। अब देखिए, बुद्धि बहुबुद्धि का सिद्धांत वो हावर्ड गार्डनर ने दिया था, लेकिन बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत को किसने दिया था, एडवर्ड ली थॉर्नडाइक ने। अब यहाँ पे बुद्धि के कुछ अहम सिद्धांत जो कि पूछे जाते हैं मैं आपको बता दूं। बुद्धि का एक कारक सिद्धांत बिने ने दिया, द्विकारक और त्रिकारक सिद्धांत बुद्धि का स्पीयरमैन ने दिया था। बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत जिसको हम लोग कह सकते हैं बहुआयामी सिद्धांत, ये एडवर्ड ली थॉर्नडाइक ने दिया था। समूह कारक का सिद्धांत बुद्धि का जो था थर्स्टन ने दिया था। बुद्धि संरचना सिद्धांत गिलफोर्ड ने दिया था। अब देखिए, बहुबुद्धि का सिद्धांत मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी ये दिया था गार्डनर ने। पदानुक्रमिक सिद्धांत दिया था बर्ट एवं बर्नर ने, और त्रिस्तरीय सिद्धांत जो दिया था वो स्टर्नबर्ग ने दिया था, और प्रतिदर्श सिद्धांत थॉमसन ने, और बुद्धि का लेवल वन और लेवल टू का सिद्धांत हैव ने, और तरल ठोस सिद्धांत या फिर द्रव घनीभूत सिद्धांत ये आरबी कैटल ने दिया था। तो बुद्धि के जितने भी अहम सिद्धांत हैं मैंने आपको बता दिए, और बुद्धि का बहुआयामी सिद्धांत जो क्वेश्चन में पूछा गया था वो थॉर्नडाइक ने दिया है। चलिए आगे आगे बढ़ते हैं। एक बच्चा जो गणित में उत्कृष्टता प्राप्त करता है वो शायद नागरिक शास्त्र में अच्छा ना कर पाए। अगर बच्चा गणित में अच्छा है तो वो नागरिक शास्त्र में अच्छा नहीं होगा। ऐसा जो विचार है यह अवलोकन किसका विरोध करता है? तो बुद्धिमत्ता का जो एक कारक का सिद्धांत है, ठीक है, वन फैक्टर थ्योरी जो इंटेलिजेंस की है, उसकी ये जो कथन है कि अगर गणित में बच्चा तेज है तो नागरिक शास्त्र में तेज नहीं होगा, इसका ये अवहेलना कर रहा है, विरोध कर रहा है। तो यहाँ पे बुद्धि का एक कारक सिद्धांत इसका यह विरोध है कि बच्चा गणित में तेज है तो नागरिक शास्त्र में तेज नहीं होगा। आगे बढ़ें अगले सवाल पे। कक्षा छः की छात्रा रूपा कहानियों की किताब पढ़ना पसंद करती है। उसे अपनी कक्षा में सबसे अधिक किताबें पढ़ी हैं और अपने शिक्षकों की वो चहेती है। छात्रा क्या है? बच्ची कहानियाँ की कहानियाँ पढ़ना पसंद करती है, सबसे ज़्यादा किताबें अपनी क्लास में उसी ने पढ़ी है और वो क्या है, टीचर्स की फेवरेट है। तो अगर छात्रा के अंदर ये गुण हैं तो किस वजह से हैं? छात्रा अपने माता-पिता को आनंदित देखना चाहती है इसलिए वो ऐसा कर रही है, या फिर वो आंतरिक रूप से प्रेरित है, ये बाहरी रूप से वो प्रेरित है, या फिर अच्छे अंक पाने के उसको चाहत है। तो अगर कोई बच्ची किताबें पढ़ना पसंद कर रही है तो इसका मतलब ये है कि वो बच्ची आंतरिक रूप से प्रेरित है। अगला सवाल कि खेलते हुए सीखने की विधि छात्रों में क्या विकसित करती है? तो खेलते हुए सीखने की विधि जो है इससे बच्चों में संज्ञानात्मक विकास भी होता है, भावात्मक विकास भी होता है और शारीरिक विकास भी होता है। तो ए, बी और सी इसमें देखें तो इसमें केवल बताया गया है, लेकिन चौथे ऑप्शन में देखें तो संज्ञानात्मक भी बताया गया है, भावात्मक और शारीरिक विकास भी बताया गया है, इसलिए ये वाला ऑप्शन सही होगा। अगला सवाल है कि कक्षाओं में शिक्षण यंत्रों को किसने लोकप्रिय किया? तो स्किनर ने लोकप्रिय किया क्लासेज में जो टीचिंग के इक्विपमेंट हैं उन्हें। अगला सवाल यह है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी शिक्षण का विज्ञान है। प्रभावी शिक्षण का विज्ञान उसको हम लोग शिक्षा शास्त्र कहते हैं। शिक्षा शास्त्र में हमें किस तरह से बच्चों को पढ़ाना है ये सिखाया जाता है। अगला सवाल जो है कि मानव विकास के प्रक्षेत्र यानी कि डोमेन क्या हैं? तो मानव विकास के जो डोमेन है वो है मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक और शारीरिक। यहाँ पे हमारा जो चौथा वाला ऑप्शन होगा वो सही हो जाएगा। अगला सवाल जो है कि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी है पियाजे की, उसमें चार स्टेजेस हैं। तो उसी के अनुसार एक बच्चा डैश अवधि में तार्किक सोच में सक्षम होता है। तो जो चारों स्टेजेस हैं संज्ञानात्मक विकास के, किस स्टेज में बच्चा लॉजिकल थिंकिंग करने के एबल हो जाता है, लॉजिकल थिंकिंग बच्चे में स्टार्ट हो जाती है। तो क्या वो संवेदी पेशी अवस्था है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था है, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था या फिर मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है? तो मूर्त संक्रियात्मक जब बच्चा सात से ग्यारह साल का होता है तो उसमें तार्किक सोच करने की क्षमता और एबिलिटी आ जाती है। यहाँ पे जो चारों स्टेजेस हैं उसके बारे में थोड़ा सा मैं बता दूँ। संवेदी प्रेरक अवस्था जिसको हम लोग कहते हैं सेंसरी मोटर, जीरो से दो साल की होती है। इसमें बच्चा क्या करता है, संवेदी अनुभव का शारीरिक क्रियाओं के साथ समन्वय करते हुए संसार का अन्वेषण करता है, यानी कि वो ज्ञानेंद्रियों के द्वारा ज्ञान को अर्जित करता है। जो दूसरा स्टेज है वो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जिसको हम लोग प्री ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं, दो से सात साल तक है। इसमें बच्चा प्रतीकात्मक विचार विकसित करता है। अगला जो है वो कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज है, जिसको हम लोग मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या स्थूल संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। ये सात से ग्यारह साल होता है। बच्चा मूर्त घटनाओं के संबंध में युक्ति संगत तर्कड़ा कर सकता है और वस्तुओं को विभिन्न समूहों में वो वर्गीकृत भी कर सकता है। वस्तुओं की मानस प्रति प्रतिमाओं पर प्रतिवर्तनीय मानसिक संक्रियाएं करने में वो सक्षम होता है। तो यही जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, इसी में बच्चा लॉजिकल थिंकिंग करता है, जो कि आपसे क्वेश्चन में भी पूछा गया था। जो चौथी अवस्था बताई पियाजे ने वह है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, जिसको हम लोग औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। ये ग्यारह से वयस्क होने तक होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, किशोर तर्क का अनुप्रयोग अधिक मूर्त रूप से कर सकता है और उसका जो चिंतन है वो परिकल्पनात्मक हो जाता है। तो जो चारों स्टेजेस हैं संज्ञानात्मक विकास की, वो आपने जान ली। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पे।
व्यक्तित्व का मतलब क्या है? पर्सनालिटी, व्यक्तित्व का मतलब क्या है? तो एक व्यक्ति के जो सभी पहलू हैं, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो, सामाजिक हो, सभी पहलुओं को मिलाकर हम क्या बनाते हैं? व्यक्तित्व कह सकते हैं। तो पर्सनालिटी, पर्सनालिटी पर्सोना शब्द से बना है, ठीक है, जिसका अर्थ है मुखौटा के। अगला जो सवाल है कि अगर सभी जानवरों के पास चार पैर होते हैं और यदि एक टेबल में भी चार पैर हैं तो टेबल भी एक जानवर है। इस तरह से तर्क अगर किया जा रहा है तो इस तर्क को क्या कहते हैं? आगमनात्मक तर्क कहते हैं, अनुरूप तर्क, या फिर काल्पनिक तर्क, या फिर निगमनात्मक तर्क। तो यहाँ पे देखिए जानवरों के चार पैर होते हैं, इसलिए टेबल के भी चार पैर हैं तो टेबल भी जानवर हो गया। ये जो तर्क किया जा रहा है इसको हम लोग निगमनात्मक तर्क कहते हैं। अगला सवाल कि मानव में विकास की दिशा क्या होती है? सिर से पैर की तरफ होती है। आप लोग लोगों ने सीटेट में विकास का सिद्धांत पढ़ा होगा, ठीक है। तो विकास जो है जो जीवन पर्यंत होता है, लगातार चलता रहता है, ठीक है, ये सिर से पैर की ओर होता है, ठीक है। तो ये विकास की दिशा होती है मानव में। अगला सवाल यह कि मिस्टर साजिद एक सामाजिक अध्ययन के टीचर हैं, उन्होंने अपने छात्रों को एक असाइनमेंट दिया। क्या असाइनमेंट दिया? कि शहर में ट्रैफिक जाम से कैसे बचें। वो डैश सोच को बढ़ावा दे रहा है, बच्चों को असाइनमेंट टीचर दे रहा है कि ट्रैफिक जाम से कैसे बचें। तो इस असाइनमेंट के ज़रिए टीचर बच्चे में कैसी थिंकिंग को डेवलप करना चाहता है, अपसारी और अभिसारी दोनों को, या फिर सिर्फ अभिसारी को, या सिर्फ अपसारी को, या फिर बुद्धिमत्ता को। अब देखिए यहाँ पे टीचर असाइनमेंट्स के ज़रिए क्या बच्चों में डेवलप कर रहा है, वो ये देखना चाह रहा है कि बच्चे ट्रैफिक से बचने के क्या-क्या उपाय बताते हैं। तो जब टीचर बच्चों को ऐसी सिचुएशन में डाल देता है कि बच्चे एक से ज़्यादा तरीके से किसी ही प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सोचें, तो इस सोचने को, इस चिंतन को अपसारी चिंतन कहा जाता है। तो यहाँ पे असाइनमेंट में ट्रैफिक जाम से बचने के विभिन्न तरीके बच्चों से टीचर निकलवाना चाहता है, यानी कि टीचर अपसारी सोच को बढ़ावा दे रहा है। अगला सवाल है कि परीक्षण और त्रुटि शिक्षण का सिद्धांत किसने विकसित किया? मैं नाम बदल दूं तो प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत या फिर उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत, जिसको हम लोग एस आर थ्योरी कहते हैं, किसने दिया? तो ये एडवर्ड ली थॉर्नडाइक ने दिया। इन्होंने बिल्ली पे प्रयोग किया था।
उद्दीपक के रूप में बिल्ली के सामने मछली का टुकड़ा रखा था और मछली का टुकड़ा देख के पिंजड़े के अंदर जब बिल्ली को बंद करके ये प्रयोग किया गया तो बिल्ली पिंजड़े में उछल कूद करने लगी और संयोग से उसका पैर पिंजड़े में लगे लीवर पे पड़ जाता है और पिंजड़ा खुल जाता है। कई बार यही प्रक्रिया दोहराई जाती है। तो ये देखा जाता है कि आखिर में बिल्ली फ़ौरन बिना ज़्यादा प्रयास किए वो पिंजड़े को खोल लेती है। तो प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत कहें या फिर परीक्षण और त्रुटि शिक्षण का सिद्धांत कहें, इसको थॉर्नडाइक ने विकसित किया था, प्रयोग किया था इन्होंने बिल्ली पर। तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन सही है। तो दोस्तों हमने DSSSB में पूछे गए टीचिंग मेथडोलॉजी कहिए, टीचिंग एप्टीट्यूड कहिए या फिर सीडीपी कहिए, जो भी आप कहिए, सेक्शन बी में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरल क्वेश्चन के अलावा सौ क्वेश्चन सेक्शन बी में भी पूछे जाते हैं। तो उन सौ क्वेश्चंस में से पंद्रह क्वेश्चन आज हमने डिस्कस किया। ऐसे ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करते रहेंगे ताकि आप लोगों को यह अंदाज़ा हो जाए कि DSSSB में किस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। तो thank you very much. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, Haidari Study Point को ज़रूर सब्सक्राइब करें।